Hello students, ionic framework का चैप्टर सिक्स है। इसके पहले के वीडियो देखें तो समझ में आएगा आपको। जब आप प्लेलिस्ट सेक्शन में आओगे तो आपको ionic का स्पेशल प्लेलिस्ट दिख जाएगा, जहां से आप ionic की पीछे की चैप्टर्स को पढ़ सकते हो। पिछले वीडियो के अनुसार हम ग्रिड को पढ़ रहे थे, तो ग्रिड से रिलेटेड और भी कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ों को आपको सीखना है, ज़रा उसे ऑब्जर्व कीजिए। मैंने इस तरह से ग्रिड को शुरू करके बंद किया। इसके अंदर रो को क्रिएट करेंगे ऐसे। अब इस रो के अंदर मुझे दो कॉलम क्रिएट करना है, तो देखिए गौर से मैंने यहाँ पे डिफाइन कर दिया आयोन हाइफन कोल और इसे ऐसे बंद करता हूँ। सेम इसी प्रकार से अगर दूसरा कॉलम क्रिएट करना है तो आयोन कोल टैग को शुरू करके ऐसे बंद करेंगे। प्रीवियस वीडियो में आपने इमेज को यूज़ करना सीखा था, लेकिन उस इमेज को हम कहाँ रखते थे? ये जो एसेट नाम का फोल्डर है इसके अंदर। सपोज कीजिए कोई इमेज ऑनलाइन यूज़ करना है तो कैसे करेंगे? ऑनलाइन यूज़ करना बड़ा ही सिंपल है। किसी भी इमेज को आप ओपन कर लो और उस इमेज का जो यूआरएल हो वो आप आईएमजी के एसआरसी में पेस्ट कर दोगे तो ऑटोमेटिक यहाँ पे दिख जाएगा। लेकिन जब भी मोबाइल एप्लीकेशन या वेबसाइट वगैरह बनाते हैं तो टेस्टिंग पर्पस के लिए जो इमेज हम इस्तेमाल करते हैं उसे अवतार्स कहा जाता है। अब अवतार्स इमेज कहाँ से प्राप्त करेंगे देखिए, पहले तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऐसे बेल आइकन को हिट कीजिए, और अगर ये प्लेलिस्ट आपने वॉच नहीं किया है स्पेशल वीडियोज़ फॉर डेवलपर्स तो इसको ज़रूर देखिए। आपके पास जो भी कोडिंग की क्वालिटी है वो और ज़्यादा इंप्रूव हो जाएंगी अगर आप इस प्लेलिस्ट की वीडियोज़ को देखोगे तो। अवतार्स को प्राप्त करने के लिए सर्च कर लीजिए गेट रैंडम अवतार, बहुत सारा वेबसाइट आएगा। इस वेबसाइट का यूज़ कीजिए प्रवतार डॉट सी सी, आप ओपन करो इसे तो ये वेबसाइट आपको 70 या 75 के आसपास इमेज प्रोवाइड करता है। कैसे इस्तेमाल करेंगे शो देखिए, ये देख रहे हैं डायरेक्ट इमेज आईडी, ज़रा इसको कॉपी कर लीजिए यहाँ से और आईएमजी के एसआरसी में पेस्ट कर दीजिए। ये इमेज का साइज़ है, क्या साइज़ चाहिए आपको इमेज का वो आप डिफाइन करो, और ये है आपके इमेज का आईडी। तो जनरली इस वेबसाइट पे जिस इमेज का आईडी थ्री होगा वो इमेज दिख जाएगा। तो वन से लेके सेवेंटी या सेवेंटी फाइव तक आप डिफाइन कर सकते हो। जैसे इस वेबसाइट पे जो पहला इमेज है उसका इस्तेमाल करना है तो आप यहाँ पे डिफाइन करोगे वन, इसको कॉपी कर लीजिए। सेम उसी प्रकार से अगर दूसरा इमेज आपको इस्तेमाल करना है तो यहाँ पे आप डिफाइन कर दो टू। तो ऐसे ही टू थ्री फोर फाइव से लेकर सेवेंटी तक इस्तेमाल करेंगे तो सेवेंटी अलग अलग प्रकार के टेस्टिंग फ़ोटोज आपको मिल जाएंगे और उन्हीं फ़ोटोज़ को कहा जाएगा अवतार्स। देखिए ज़रा मैंने पेज को रिलोड किया, आ गया। कोई और इमेज चाहिए, सपोज कीजिए ये इमेज आपको पसंद नहीं आया तो यहाँ पे आप चेंज कर दो, जैसे मैंने डिफाइन कर दिया फाइव, तो जिस इमेज का आईडी फाइव होगा वो इमेज ऐसे डिस्प्ले हो जाएगा। क्या आप जानते हो हम आपको ऑनलाइन क्लासेज प्रोवाइड करते हैं जिसके माध्यम से आप वेबसाइट, सॉफ्टवेयर्स और एप्लीकेशन को डेवलप करना सीखते हो। बस आपको हमारे वेबसाइट पे विजिट करना है और software engineering पे क्लिक करना है। देखिए कितनी सारी चैप्टर्स आपको पढ़ाया जाता है इस कोर्स के अंदर।
बेहतर इन्फॉर्मेशन के लिए हमारे सेल्स एग्जीक्यूटिव को कॉल कीजिए, वो आपको सारी जानकारी दे देंगे। यूट्यूब पे ऑलरेडी हमारे कोर्स का रिव्यू अवेलेबल है। अगर आप सर्च करोगे WAP Institute कोर्स रिव्यू तो वहाँ आपको कोर्स रिव्यू देखने को मिलेगा। ज़रा वापस आ जाइए कोड में। ये तो आप जानते हो कि आप साइज़ के माध्यम से साइज़ डिफाइन कर सकते हो। जैसे मैंने पहले इमेज का साइज़ डिफाइन कर दिया थ्री, अगर हम सेव करके रन करेंगे तो थ्री का जितना विड्थ होना चाहिए परसेंटेज में उस हिसाब से ये कन्वर्ट हो जाएगा। लेकिन सपोज कीजिए आप चाहते हो पर्टिकुलर डिवाइस पे ही ये विड्थ आपका काम करे, तो कंडीशन कैसे अप्लाई करेंगे सो जानिए। पहले तो आप साइज़ का मतलब समझ लो। अगर हम डिफाइन करते हैं साइज़ हाइफन एस एम तो इसका मतलब हो गया पाँच सौ छिहत्तर पिक्सल से नीचे का स्क्रीन। तो ये तो आप जानते होंगे कि मोबाइल हम दो डायरेक्शन में यूज़ करते हैं। सबसे पहले जब आप इस तरह से यूज़ करोगे यानी कि लंबाई में, तो ये कहलाएगा पोर्ट्रेट डायरेक्शन। जब आप इसको रोटेट करके यानी कि फ़ोन को रोटेट करके यूज़ करोगे तो वो कहलाएगा लैंडस्केप डायरेक्शन। तो देखिए ज़रा, अगर मैं यहाँ पे डिफाइन कर देता हूँ साइज़ हाइफन एस एम, तो इसका मतलब हो गया कि ये जो साइज़ है वो तभी काम करेगा जब स्क्रीन का साइज़ पाँच सौ छिहत्तर पिक्सल से छोटा होगा। जैसे देखिए अभी ये काम कर रहा है साइज़ थ्री, क्योंकि स्क्रीन का साइज़ पाँच सौ छिहत्तर पिक्सल से छोटा है। लेकिन जैसे ही बड़ा होगा, ध्यान से देखिए साइज़ काम करना बंद कर देगा और इमेज भी आपका थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा। तो ये जो साइज़ आप पास करोगे कोल में, आप इस पर अगर कंडीशन पास करना चाहते हो कि ये पर्टिकुलर डिवाइस पे काम करे, तो उसके बाद आप size S M या size M D, size L G इनका इस्तेमाल करोगे। अगर आप चाहते हो कि ये जो साइज़ आपने डिफाइन किया वो सात सौ अड़सठ पिक्सल से नीचे के स्क्रीन पे काम करे, तो सात सौ अड़सठ पिक्सल से नीचे का स्क्रीन दोनों हो जाएगा, यानी कि मोबाइल का लंबाई वाला एरिया भी हो जाएगा और जब आप रोटेट करके यूज़ करते हो लैंडस्केप मोड में तो वो भी हो जाएगा। तो देखिए ज़रा गौर से, मैं यहाँ डिफाइन कर देता हूँ साइज़ हाइफन एम डी, तो सात सौ अड़सठ पिक्सल के नीचे के स्क्रीन पे ऑटोमेटिक ये साइज़ काम करेगा। मैंने पेज रिलोड किया, देखिए ये साइज़ अभी काम कर रहा है क्योंकि स्क्रीन का साइज़ सात सौ अड़सठ पिक्सल से छोटा होगा। अगर मैं बड़ा करूंगा, जैसे ही सात सौ अड़सठ पिक्सल से ऊपर जाएगा ऑटोमेटिक ये साइज़ काम करना यहाँ पे बंद कर देगा। सेम उसी प्रकार से अगर आप साइज़ एल जी का इस्तेमाल करोगे तो ये साइज़ नौ सौ बिरानवे पिक्सल से नीचे के स्क्रीन पे काम करेगा। अगर आप साइज़ एक्सेल का इस्तेमाल करोगे तो ये साइज़ बारह सौ पिक्सल से नीचे के स्क्रीन पे काम करेगा। तो ये ऑप्शनल होता है और रेयर केस में हम इसका इस्तेमाल करते हैं। वैसे आप प्रोजेक्ट बनाते बनाते ये सारी चीज़ें सीख जाओगे। बस आप चैनल पे हमेशा एक्टिव रहो, प्रतिदिन आपको वीडियोस देखने को मिलेगा ionic से रिलेटेड। चैनल सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को हिट कीजिए ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। हमारी वेबसाइट पे ज़रूर विजिट कीजिए, हमारे एग्जीक्यूटिव को कॉल कीजिए ताकि वो सारी जानकारी दे सके आपको हमारे ऑनलाइन क्लासेज के बारे में। वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। WAP Institute के वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।